मैं एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम के बारे में आज बात करने वाला हूँ जो I am sure आप सब की लाइफ में होगी किसी के अंदर थोड़ी काम, किसी के अंदर थोड़ी सी ज्यादा होगी वो है अंगर, गुस्सा जहें हों अपनी बॉड़ी के थूए एक्सप्रेस करें, ज Anime अपने बॉर्ड्स के थूए एक्सप्रेस करें जए अपने मन में रखें, अंदर ही अंदर, गुस्सा पनप्रा है है, यह गुस्सा एक प्रॉब्लम है? बहुत बड़ी प्रॉब्लम है आप इसे कितने लोगों को पता है कि यह जो गुस्सा है यह आपकी health के लिए अच्छा नहीं है बलकि बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है कितने लोगों को यह बात पता है सबको पता है यह आपकी relationships के लिए अच्छा नहीं है चाहे वो relationship एक husband wife का हो चाहे दो friends का हो वो relationship को अंदर यंदर खोगला करता चला जाता है एक second का गुस्सा आपकी पूरी की पूरी जिंदिगी को एक second में तहस नहस कर सकता है आपको पूरी तरह से बरबाद कर सकता है वो एक second का गुस्सा अगर गलट time पे वो आ गया तो गलत जगे पर गलत इंसान के सामने आ गया तो तो आज हम क्या करने वाले हैं उपर उपर सर्फिस लेवल पर बात महीं करेंगे अंदर डीप में जाने वाले हैं और कैसे ज़र से इसको उखाड सकते हैं आप में से कितने लोग हैं जिनको गुसा आता है सबको आता है जिनको बहुत गुसा आता है ऐसे कितने लोग हैं जिनको बहुत गुसा आता है अब जो मैं बोलने वाला हुना उसको ध्यान से सुनना हो सके तो अपने अंदर तक जाने देना आप सब लोग जिनोंने भी अभी अभी अपने हाथ उपर करे थे जाने या अंजाने छूट बोल रहे हूँ आपको गुसा नहीं आता है अब मैं यहाँ पर हिप्नोटाइज नहीं कर रहा है आप लोग को मैं रियालिटी के बेश को बात कर रहा हूँ तो पूरा समझ लेना ना क्या बोलने वाला हूँ मैं कोई बावा नहीं हो बेटे तुम्हें गुसा नहीं हो किरपा होगी किरपा होगी किरपा होगी वह नहीं कर रहा कोई theoretical बात नहीं practical कि जिन लोगों ने भी अभी अभी अपना हाथ उपर किया और बोला कि मुझे गुसा आता है सब जूट, सब बकवास कोई गुसा नहीं आता आप लोगों को आप लोग जान बूच करके accept करना है इसको, सुनना है ध्यान से आप लोग जान बूच करके सोच समझ करके अपनी मर्जी से गुसा करते हो इस सच को समाजने की कोशिश करना अभी मैं इसके बहुत डीप में जाने वाला हूँ गुसा कोई टॉयलेट नहीं है जो आता है मुझे सुसु आता है तो उसमें आपका कोई कंट्रोल नहीं है कि वह टॉयलेट आया है तो करना ही पड़ेगा उसको रोक नहीं सकते कोई नहीं रोक सकता इस पूरी दुनिया में लेकिन गुसा ऐसा नहीं है आया है किसी को परद बाद नहीं बाहर जा सकते हो इसको आया है वैसे में शकल तो देखो बागी साब हस रहोंगे वो सीरेज बैठा हो अलगी पता लग जाएगा तो गुसा क्या है ये डांस के जैसा है भाई कभी आप कहते हो कि मुझे डांस आया है डांस आया है डांस आप करते हो आपका मन करे तो आप डांस करो मन करे दस घंटे करो मन करे रुख जाओ मन करे फिर करो मन करे ना करो मन करें कभी ना करो हमज़ रहे हो और किस बेस पर मैं ये बात बोल रहा हूँ आपको एक real life practical example देता हूँ बिल्कुल practical जिससे आप सब relate कर पाऊगे आप में से कितने लोग job करते है तो आप जहां पर भी job करते है कभी आपके साथ में कुछ ऐसा हुआ है क्या नाम है आपका जय भाई कभी आपके साथ में ऐसा कुछ हुआ है कि आपके जो बास है उन्होंने बिना बात पे किसी वज़ेसे उनका mood खराब था घर पे या किसी वज़ेसे बिजनस में कोई problem चल रही थी बिना बात के आपकी बिना किसी गलती के जबर्दस्ती आ करके आपको डाट दिया कई बार हुआ है और बहुत लोगे साथ तो रोज होता होगा रोज होता है कि बॉस के घर में कोई प्रॉब्लम होगा उसका कुटा मर गया आकर के सारे गुस्सा आपके उपर निकाल दिया, होता है? सबके साथ होता है, मतलब कि आपकी कोई गल्ती ही नहीं है, और बेवजे आपकर के आपको बुरी तरह से ज़ढा जा रहा है वहां पर, बुरी तरह से आपकी इंसल्ट करी जा रही है, दस लोगों के सामने खड़े हो करके तो मुझे एक बात बताओ कि जब आपके साथ में ये होता है तो क्या आप जा करके उस बॉस को मारने लग जाते हो, पीटने लग जाते हो अपने उस कंपनी के उनने को मारते हो पीटते हो अपनी आखे लाल करके उसको उंगली दिखा करके बोलते हो कि आज के बाद यह दुबारा नहीं होना चाहिए कबरदार कोई भी है जो ऐसा करता है anybody कोई नहीं करता तो क्या करते हो उस समय हम चुप चाप मूनी चे कड़के खड़े रहते हैं और उसकी सारी बाते सुनते रहते हैं बड़े ही प्यार से यह करते हैं अब दूसरी तरफ देखो हम घर में हैं और आपने से कितने लोग मैरेड हैं जिनके दो बच्चे या तीन बच्चे या दस बच्चे या बीस बच्चे हैं दो बच्चे दो तो आप अपने घर में बैठे हो आराम से टीवी देख रहे हो आपका जो छोटा वाला बच्चा है पूरोता रोता आपके सामने आया कि पापा वो भाईया ने मजे मारा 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 उस वक्त अब क्या करते हो जा करके अपने बॉस का गुस्सा भी और अपना सारा का सारा गुस्सा उस बड़े बच्चे के ओपर निकाल देते बिना ये समझे कि उसकी गल्ती है भी या नहीं है हो सकता है वो छोटा बच्चा जूट बोल रहा हो आपने से कितने लोग हैं जो छोटे हैं अपने घर में मतलब कि उनका कोई बड़ा भाई आया वड़ी वहन है तो आप लोगों ने उप जूट बोला होगा अभी मैंने थोड़ी देर पहले कही कि आपको गुस्सा आता नहीं है आप गुस्सा करते हो अपनी मर्जी से situations दो हैं एक जगे पर जहां पर आपको अंदर से पूरी तरीके से गुस्सा आ रहा है उसमें से इतना सा भी गुस्सा एक्स्प्रेस नहीं हो रहा है क्यों क्यों कि वहां पर आपका नुकसान है आपको पता है कि भाईया बॉस की आगे अगर मैंने गुस्सा किया बोलना तो बहुत दूर की बात है अगर आंखे दिखा दी उसको बॉस को तो मेरी वाट लग गई मेरी नौकरी गई उसके बाद में मैं अपने गाड़ी की EMI कहां से भरूँगा अपने घर की EMI कहां से दूँगा बच्चों के स्कूल की फीस कहां से आईगी क्या करूं तो गुस्सा अमने नहीं किया अपनी मर्जी से दूसी तरह वो जो बच्चा है छोटा सा हमें पता है कि महां हमारा कोई नुक्सान नहीं है अगर मैंने इस बच्चे को मार भी दिया तो यह कहां जाने वाला है क्या घर शोड़के चला जाएगा क्या पलट करके मुझे मारेगा क्या गालिया देगा क्या करेगा डर जाएगा तो जहां हमारा जोर चलता है वहां आम गुस्सा करते हैं और जहां जोर नहीं चलता अब जहां हमारा कहीं जोर नहीं चलता वहाँ पर भीगी बिल्ली बन करके खड़े रहते हैं यह एक आदत पढ़ गई है हमारी हैबिट बन गई है अगर इस हैबिट को अब सच में बदलना चाहते हैं तो सबसे पहला तो स्टेप यह है कि आप इस बात को accept करो और इस बात की पूरी responsibility लो कि मुझे गुस्सा आता नहीं है मैं गुस्सा करता हूँ उसमें कोई दिक्कत नहीं है responsibility लेनी है अगर आप responsibility कभी लो ही ना आप बोलते हैं मुझे तो गुस्सा आता है आता है आता है तो भाई यह टॉलेट आता है तो करना ही पड़ेगा न उसमें आपका तो कोई control ही नहीं है आता है मुझे डर लगता है तो जब लगता है तो उसके अंदर तो आपके पास में कोई option ही नहीं है जब लगता है तो डर नहीं पड़ेगा बट अगर आप ये बोलना शुरू कर दो कि मुझे गुस्सा आता नहीं है मुझे डर लगता नहीं है मैं जान बूच करके अपनी मर्जी से गुस्सा करता हूँ मैं जान बूच करके अपनी मर्जी से डरता हूँ तो आपके हाथ में कंट्रोल है जब आप अपनी मर्जी से गुस्टा करते हो तो अब आपके हाथ में कंट्रोल है कि गुस्टा ज़्यादा करना है कम करना है या नहीं करना है डर में भी आपके हाथ में कंट्रोल है कि ज़्यादा डरना है कम डरना है या नहीं डरना है आप इसे कितने लोगों ने बच्पन में बहुत horror movies देखी है ड्रावनी movies देखी है और क्या कभी आपके साथ में ऐसा कुछ हुआ है especially आप लोगों के साथ ज़्यादा हुआ होगा जिन्होंने भी अपने हाथ उपर किया है क्योंकि मैंने भी बच्पन में बट देखी है horror movies कि रात का टाइम हो गया है कि इवन बारा एक बज़े हुए है और सब लोग सो गए है घर में और आप उपर से अंधेरे में सीडियों से उतरते हुए आ रहे हुए और आपको लग रहा है कि आपके बीशे कुछ है हुआ है ऐसा कितने लोगों के साथ में हुआ है और हम जल्दी जल्दी भागने लग गए जल्दी जल्दी जा रहे है हुआ है ज़रा सोचो आपको गलत फैमी क्या हो गई है कि मुझे डर लग रहा है जबकि आप जान बूच करके अपने मज़े के लिए डर रहे हो और सोचो कर डर बे मज़ा नहीं होता तो लोग horror movies क्यों देखते हैं सोचो डर में, गुस्ये में इन सब शीजों के अंदर एक thrill है एक power है जिसको आप experience करते हो मज़ा आता है कि मिढ कि इत मिलती है? बड़ा मज़ा हाता है एक्साइटमेंट है इसलिए उसी आप अपर इप्से जान बूच कर के डरते हो जान बूच कर करते हो और जितनी भी कमिया है है आपक अदर वो तब जान बूच कर कर cabeça कि सिर्फ इतनी सी चीज को एक्सेप्ट करना है इतनी सी चीज को समझना है तो होता क्या है कि जब हम उतर रहे हैं सीडियों से और हमारे पीछे कोई आ रहा है और स्पेशली जब हमने ड्रावनी पिचर देखी है तो जा करके बैड बे भी लेड जाते हैं तो आसा लगते कि कि भाईया आपको डर नहीं लगता आप जान बूच करके डर रहे हो और अगर यकीन ना हो तो अगली बार जब आप रात को अंदेरे में सीडियों से उतरते हो यह आ रहे हो गए और आपको लगेगा कि पीछे भूत है तो पलट करके देखो देखो पलट करके आपको पता लग जाएगा मैं सच बोल रहा है जूर बोल रहा है देखो भाई यह दो ही चीज़े होंगी या तो भूत सच में होगा मान लो कि है मान लो है तब भी अगर आप पलटे तो आपका फाइदा है नुकसान है फाइदा है भाई वो तो वैसे भी आपको मारनेई वाला है ना वो तो वैसे भी आपको खाने वाला है दिनेर में तो अगर आप पलटे तो आपके अपको फाइदा हो है उसे लड़ने की चोrais तो है भाई कुछ कर तो सकते हो अब आपकी गर्दन पर दांक मारेगा तो आपकी जांगर को उसकी गर्दन पकार सकते हो क्यों नहीं चोईस है मैं यह नहीं कहूँगा कि हनुमान चालिशा पढ़ना अच्छा है या बुरा है मैं बस यह कहूँगा कि उससे आपका डर भड़ता है पढ़ो पढ़ने में अच्छा है विश्वास है पढ़ना चाहिए लेकिन यह मत समझो कि उससे डर कम होगा क्योंकि डर से आप जितना लड़ोगे वो उतना ही बढ़ता चला जाएगा भूत से आप लड़ नहीं सकते क्योंकि वो है ही नहीं अरे भूत हो लड़ो नहीं से भूत कहा है हमारे माइंड के अंदर है जिसको आप जितना सच बानते चले जाओगे जितना सच बानते चले जाओगे उतना ही वो पक्का होता चला जाएगा उतना ही उसका एग्जिस्टेंस स्ट्रॉंग होता चला जाएगा उतनी ही उसकी पावर्स भढ़ती चली जाएंगी आज आपको सिर्फ महसूस हो रहा है कुछ दिन बाद आपको दिखने भी लग जाएगा सिर्फ आपको दिखेगा और किसी को नहीं दिखेगा हो क्या रहा है? कि भूत करते क्या है? यह आप से आपकी पावर खीच लेते हैं यह आपकी इमेजिनेशन है और कुछ भी नहीं है आपने मुवी देखी उसमें कुछ इमेजिन किया अगर सोचो एक छोटे से बच्चे को जागर जागर के डराने की कोशिश करी जाएए को डरेगा क्या? इसने कभी कोई भूत की पिच्छर नहीं देखी उसको बोलो भूत, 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 क्या होता है भूत? मुझे पता ही नहीं जिसको बोलना नहीं आता जो आपने लैंगवज ची की बच्पन में उसमें आपको एक वर्ड मिला जिसको कहते हैं भूत वो जा करके आपके दिमाग में चिपक गया और उस भूत को जब आपने एक मूवी के अंदर देखा तो उसकी एक इमेज आपके माइंड में बनी हुई है और उससे आप दर रहे हो तो होता क्या है आप जितना भी इससे लड़ोगे जितना भी इसको कंट्रोल करोगे जितना भी इससे भागोगे यह उतना ही स्ट्रॉंग होता चला जाएगा करना क्या है ना लड़ना है ना भागना है ना डरना है सिर्फ पलट करके उसको देखना है अपनी पूरी शक्ती के साथ अपनी पूरी एनर्जी के साथ एक दिन पलट करके सीडियों में उस भूत को देखना है और बोलना है कहां है सामने आख कहां है और बिल्कुल ऐसे ही घुसे के साथ करता है